फटाक खबरें 30 सेकंड में। डाउनलोड कीजिए Tak App. नमस्कार, आप देख रहे हैं UP Tak और आपके साथ मैं हूं सुषमा। एनडीटीवी के मशहूर पत्रकार कमाल खान का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया है और बताया जा रहा है कि लखनऊ के बटलर पैलेस कॉलोनी में उनका निधन हुआ है। आज सुबह उन्होंने अंतिम सांसें ली। कमाल खान के निधन की खबर से हर तरफ शोक की लहर है, चाहे फिर वो जर्नलिस्ट हों या फिर पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स हों, हर कोई उनको नमन कर रहा है, श्रद्धांजलि दे रहा है। दरअसल कमाल खान एनडीटीवी के एक तेज तर्रार पत्रकार के तौर पर थे। इकसठ साल की उनकी उम्र थी और वो अपने परिवार के साथ बटलर पैलेस में रहते थे। उनकी शादी भी एक पत्रकार से हुई, रुचि कुमार के साथ, और बताया जा रहा है कि अचानक से सुबह उनकी तबीयत बिगड़ती है। कल तक वो बिल्कुल ठीक होते हैं, काम पर होते हैं, लेकिन सुबह तबीयत बिगड़ने के बाद उनको अस्पताल ले जाया जाता है, जहां पर डॉक्टर्स उनको डेड डिक्लेयर कर देते हैं। कमाल खान एनडीटीवी के यूपी ब्यूरो में काम करते थे, वो एडिटर थे और पिछले तीन दशकों से वो पत्रकारिता कर रहे थे और उनके करीब बाईस से तेईस साल के करियर में आ, वो एनडीटीवी के साथ ही रहे। कमाल खान को उनकी बेहतरीन पत्रकारिता के लिए रामनाथ कोविंद का पुरस्कार भी मिला था, साथ ही साथ कई और अवार्ड भी उनको मिले थे। भारत के राष्ट्रपति द्वारा गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार से भी उनको सम्मानित किया गया था। और कमाल खान खबर को पेश करने के लिए जो उनका अंदाज था उसके लिए हमेशा याद किए जाएंगे। वो काफ़ी मशहूर थे अपने उस अंदाज के लिए और देश भर में उनकी रिपोर्टिंग की तारीफ होती थी। और उनका आखिरी ट्वीट जितेंद्र नारायण त्यागी की गिरफ्तारी के विरोध में जो यति नरसिंहानंद जल और अनाज त्याग कर देते हैं उसको लेकर था, और उनकी मृत्यु के कुछ घंटे पहले ही वो ट्वीट उन्होंने किया था। सब कुछ बेहतर था, लेकिन अचानक ये जो घटना सामने आई उसके बाद आ, कई सारे शोक संदेश आए हैं सोशल मीडिया पर। वहीं मायावती ने भी ट्वीट कर श्रद्धांजलि दी है कमाल खान को और कहा है कि एनडीटीवी से जुड़े प्रतिष्ठित व जाने माने टीवी पत्रकार कमाल खान की अचानक ही निधन की खबर अति दुखद और पत्रकारिता जगत की अपूर्णीय क्षति है। उनके परिवार और उनके सभी चाहने वालों के प्रति मेरी गहरी संवेदना। कुदरत सबको इस दुख को सहन करने की शक्ति दे, ऐसी कुदरत से कामना। समाजवादी पार्टी ने भी ट्वीट किया और कमाल खान के निधन पर दुख व्यक्त किया। पार्टी की ओर से ट्वीट कर कहा गया, अत्यंत दुखद, एनडीटीवी के वरिष्ठ संवाददाता जनाब कमाल खान साहब का इंतकाल अपूर्णीय क्षति, दिवंगत आत्मा को शांति दे भगवान। शोकाकुल परिजनों के प्रति गहन संवेदना, भावभीनी श्रद्धांजलि।
तो वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी ट्वीट किया और कहा, वरिष्ठ पत्रकार श्री कमाल खान जी के निधन की खबर सुनकर स्तब्ध हूं। कुछ दिनों पहले ही उनसे मुलाकात के दौरान ढेर सारी बातें हुई थीं। उन्होंने पत्रकारिता में सच्चाई और जनहित जैसे मूल्यों को जिंदा रखा। श्री कमाल खान जी के परिजनों के प्रति मेरी गहरी शोक संवेदनाएं, विनम्र श्रद्धांजलि। वहीं कांग्रेस के युवा इकाई के अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी ने भी ट्वीट किया, यकीन से परे है, लेकिन क्या ये वाकई सच है? कमाल खान सिर्फ नाम नहीं बल्कि पत्रकारिता जगत की वाकई एक कमाल शख्सियत थे। उन्होंने कई बेहतरीन रिपोर्ट्स की और जो माना जाता है, जो उनके सहयोगी बताते हैं कि जो सबसे ज़्यादा उनके दिल के करीब थी रिपोर्ट वो थी अयोध्या को लेकर आ, मर्म कोई नहीं जाना। और शायद कमाल इतनी जल्दी चले जाएंगे इसे नहीं, इसे भी कभी किसी ने नहीं सोचा होगा, किसी ने नहीं जाना होगा कि ज़िंदगी कितनी अनिश्चितता से भरी पड़ी है। तो हम भी श्रद्धांजलि देते हैं कमाल खान को और भगवान शक्ति दे उनके परिवार को ये दुख सहन करने की। देखते रहिए UP Tak.